Good morning friends, welcome to study with Neelam. आज है 20 सितंबर और 20 सितंबर के सभी best top current affairs question with point to point section हम कंप्लीट करेंगे। सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर आप Studywithneelam चैनल पर पहली बार आएँ तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो और कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। आप हमें ट्विटर, फेसबुक, इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर भी हम MCQs डालते रहते हैं। प्लस पीडीएफ फाइल के लिए आप हमारा official Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। निम्न में से किस बैंक ने नए वर्टिकल इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर्स बिजनेस की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत की गई है बंधन बैंक के द्वारा। किसने की है? बंधन बैंक ने। देखिए क्या है इस स्कीम में, इस स्कीम में जो नए उद्यमी हैं, नए व्यापारी हैं, उन्हें क्या करना है, घर बनाने या लोन व्यापार स्टैब्लिश करने के लिए, उनका खुद का बिजनेस बनाने के लिए माइक्रो लोन प्रोवाइड किए जाएंगे, माइक्रो लोन दिए जाएंगे। किसके द्वारा? बंधन बैंक के द्वारा। किस स्कीम के द्वारा? इमर्जिंग एंटरप्रेन्योर्स बिजनेस स्कीम के द्वारा। अदर ऑप्शंस को देख लेते हैं हम। बैंक ऑफ बड़ौदा जो आईबीएस इंटर जो नेशनल बैंकिंग एसोसिएशन है उसके द्वारा ईज ऑफ टू पॉइंट लिस्ट 2020 जारी की गई, जिसमें टॉप पर कौन रहा था? तो ये बैंक ऑफ बड़ौदा रहा था। बैंक ऑफ इंडिया ने हाल ही में सिग्नेचर वीज़ा डेबिट कार्ड को लॉन्च किया है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ब्रांडन एक्सेलेंस अवार्ड 2020 जीता है। तो ये सारे पॉइंट भी आप यहाँ से याद करेंगे। अब हम देख लेते हैं बंधन बैंक को। तो बंधन बैंक की स्थापना 23 अगस्त 2015 को हुई थी। इसका ध्येय वाक्य या मोटो है आपका भला सबकी भलाई। एमडी इसका मुख्यालय मिलेगा आपको कोलकाता, पश्चिम बंगाल में। एमडी सीईओ हैं चंद्रशेखर घोष। चंद्रशेखर घोष फाउंडर हैं चंद्रशेखर घोष और प्रेसिडेंट कौन है? अध्यक्ष इसके अनूप कुमार सिन्हा। कौन है? अनूप कुमार सिन्हा। ये हैं चंद्रशेखर घोष। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में एशिया गेम चेंजर अवार्ड 2020 से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया है? तो इन्हें तो आपने देखा ही होगा, ये हैं विकास खन्ना और सेफ हैं ये। ओके, आप लोगों ने इन्हें टीवी पर देखा होगा, बहुत आते हैं ये। और इन्हें इनके एक जो भलाई वाला काम किया है इन्होंने ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन, इन्होंने क्या किया है, जो गरीब लोग थे, जिनके पास भोजन की व्यवस्था नहीं थी, जिनके पास बेसिक ज़रूरतें नहीं थी, उनकी ज़रूरतों का सामान और प्लस खाना किस अभियान के तहत? फ़ीड इंडिया अभियान के तहत उन तक पहुँचाया था। और इन्होंने कोविड नाइन्टीन के समय बड़े स्तर पर काम किया था इसके लिए, ठीक है? फ़ीड इंडिया अभियान के तहत किन्ने? विकास खन्ना ने। तो इन्हें क्या मिला है 2020 का? एशिया गेम चेंजर अवार्ड दिया गया है। ओके तो याद रखेंगे, विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 से रतन लाल को सम्मानित किया गया है। ये कृषि वैज्ञानिक हैं। कलीपुरी इन्हें 2020 के इम्पैक्ट वुमन अवार्ड से सम्मानित किया गया है और डेविड एटनबर्ग को इन्हें 2020 के शांति निशस्त्रीकरण और विकास के इंदिरा गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो सारे पॉइंट आप याद रखेंगे। ब्रिक्स राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की दसवीं बैठक, या नंबर याद रखिएगा, टेंथ बैठक थी ये, दसवीं बैठक वर्चुअली आयोजित की गई। भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो अजीत डोभाल ने किया। और ये जो मीटिंग थी इसलिए भी चर्चा में रही क्योंकि पाकिस्तान ने जो उनका विवादित मैप था, ठीक है, जिसमें वो हमारे जूनागढ़ वाले एरिया को, जो गुजरात का जूनागढ़ एरिया उसे पाकिस्तान अपने अपने मैप में दिखा रहा है, प्लस जम्मू कश्मीर वाले क्षेत्र को भी वो अपने क्षेत्र में दिखा रहा था। तो उस विवादित मैप को पाकिस्तान द्वारा इस मीटिंग में प्रेजेंट किया गया, इसलिए अजीत डोभाल ने इस मीटिंग को बीच में ही क्या कर दिया, छोड़ दिया था, ठीक है, इसलिए ये मीटिंग चर्चा में रही थी। तो याद रखिएगा, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसकी, ब्रिक्स की। तो अब हम बात कर लेते हैं, उससे पहले देख लेते हैं अदर ऑप्शन। जयशंकर कौन है ये? एस जयशंकर, ये हमारे विदेश मंत्री हैं। राजनाथ सिंह ये देश के रक्षा मंत्री हैं। अमित शाह देश के गृह मंत्री हैं। ब्रिक्स, ब्रिक्स का देख लेते हैं हम। ब्रिक्स पांच देशों का ग्रुप है। पहले ब्रिक के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2010 में दक्षिण अफ्रीका के शामिल होने से ब्रिक्स बन गया। तो ब्रिक्स में क्या है? ब्राजील, रूस, इंडिया, चीन, साउथ अफ्रीका। ओके, सभी देशों के फर्स्ट अल्फाबेट से इस, इस और ग्रुप का क्या बना है, नाम बना है ब्रिक्स। स्थापना कब हुई? 2009 में इसकी स्थापना हुई थी। मुख्यालय आपको मिलेगा शंघाई चीन में। और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? यह भारत के हैं के वी कामत। कौन है? के वी कामत हैं। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में आईपीएल लीग में खेलने वाले पहले अमेरिकी खिलाड़ी निम्न में से कौन बन गए? देखिए, आप लोगों को पता है अमेरिका की क्रिकेट टीम अब धीरे-धीरे तैयार हो रही है। भारत के अरुण कुमार, जे अरुण कुमार जो हैं अमेरिकी क्रिकेट टीम के कोच बनाए गए हैं। याद रखिएगा, ये बार-बार बताती हूँ मैं, ठीक है। और अमेरिका के पहले क्रिकेट खिलाड़ी जो आईपीएल इंडियन प्रीमियर लीग में शामिल हुए हैं वो कौन है? तो वो हैं अली खान। कौन है? अली खान हैं, ठीक है। तो ये अमेरिका की तरफ से क्या हुए, शामिल हुए हैं। अदर ऑप्शंस को देख लेते हैं हम। पहले खिलाड़ी हैं इसलिए याद रखिएगा। अली देई ये ईरान के क्या हैं, फुटबॉलर हैं। इन्होंने सबसे ज़्यादा गोल करने का रिकॉर्ड इन्हीं के नाम पर है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो ये दूसरे खिलाड़ी हैं जो 100 गोल कर पाए हैं, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय 100 गोल। और शेन वॉर्न क्या है? शेन वॉर्न राजस्थान रॉयल्स के क्या बने हैं? ब्रांड एम्बेसडर बनाए गए हैं दूसरी बार। चलिए बढ़ते हैं अगले सेक्शन की तरफ, सॉरी क्वेश्चन की तरफ। इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल का पहला संस्करण 2008 में हुआ था, ठीक है। दो हज़ार बीस, सॉरी, दो हज़ार आठ ही यहाँ पर में विजेता कौन था? राजस्थान रॉयल्स। और उप विजेता कौन था? चेन्नई था। 2020 में आईपीएल का भी कौन सा संस्करण चल रहा है? तेरहवां संस्करण चल रहा है। कहाँ पर? यूएई में, संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में। कहाँ पर? अबू धाबी में, जो कब से प्रारंभ हुआ है? 19 सितंबर से प्रारंभ हुआ है। मुंबई इंडियंस और चेन्नई के बीच में पहला मैच आयोजित हुआ था, जिसमें कौन विजेता रहा? चेन्नई विजेता रही। तो पहला जो मैच था ये इंपॉर्टेंट था, और अगर इसमें बीच में कोई रिकॉर्ड बनते हैं तो उसको हम वन बाय वन फॉलो करते जाएंगे। ओके, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में विश्व स्वास्थ्य संगठन के दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के तिहत्तरवें सत्र की मेजबानी किस देश के द्वारा की गई है? तो यहाँ राइट आंसर होगा थाईलैंड के द्वारा। किसने की है मेजबानी? थाईलैंड ने की है डब्ल्यू एच ओ के किस एरिया की? दक्षिण पूर्व एशियाई क्षेत्र के तिहत्तरवें सत्र की मेजबानी। देखिए जो ये सत्र हुआ तिहत्तरवा, इसमें ये संकल्प लिया गया है कि कोविड नाइन्टीन से मिलकर सभी देशों को जल्द से जल्द लड़ना है और इसे समाप्त करना है। ओके, बात कर लेते हैं हम वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी सात अप्रैल 1948 को, और सात अप्रैल को ही मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस, वर्ल्ड हेल्थ डे, ठीक है। और डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक और दिवस मनाया जाता है, कौन सा? इकतीस मई को तंबाकू निषेध दिवस। और 2020 में तंबाकू निषेध दिवस पर डब्ल्यू एच ओ के द्वारा बिहार और झारखंड में एक एनजीओ काम करता है सीड, इसे क्या दिया गया था? अवार्ड दिया गया था, ठीक है। तंबाकू के प्रति इसने जो उसकी रोकथाम है, उसके निषेध, उसके प्रति जागरूकता फैलाई थी। मुख्यालय आपको मिलेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। अध्यक्ष हैं टेड्रोस अधानोम, डब्ल्यू एच ओ के अध्यक्ष टेड्रोस अधानोम। मुख्य वैज्ञानिक कौन है डब्ल्यू एच ओ में? सौम्या स्वामीनाथन है, भारतीय हैं। और कार्यकारी बोर्ड में शामिल होने वाले भारतीय अभी हाल ही में शामिल हुए हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं थाईलैंड को, क्योंकि थाईलैंड की बात आई है तो ये देखिए, ये है हमारा प्यारा भारत, और हमारे प्यारे भारत से आप जाएंगे पूर्व की ओर तो यहाँ आपको पूर्व में दिखेगा ये थाईलैंड। राजधानी क्या है? बैंकॉक है। मुद्रा क्या है? थाई बात यहाँ की मुद्रा है। और पीएम कौन है? प्रत्युत चान ओचा। प्रयुत चान ओचा यहाँ के क्या हैं? प्रधानमंत्री हैं। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस Social Media प्लेटफॉर्म ने आत्महत्या को रोकने के लिए there is help नामक पहल प्रारंभ की है? तो राइट आंसर होगा ट्विटर ने। ट्विटर ने यहाँ पर ये डेस्क प्रारंभ की है there is help, मतलब जो लोग डिप्रेशन में होते हैं, तनाव में होते हैं, और उनको कभी-कभी ऐसे मूड स्विंग्स होते रहते हैं या उन्हें ख्याल आता है कि भाई मुझे आत्महत्या करनी है, तो इस तरीके के ख्यालों से, इस तरीके के डिप्रेशन से बाहर लाने के लिए ट्विटर ने क्या किया, दियर इज हेल्प नामक एक पहल प्रारंभ की है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम, हाल ही में जारी फीफा की नवीनतम रैंकिंग में पहले स्थान पर निम्न में से कौन सा देश रहा? तो राइट आंसर होगा बेल्जियम, यहाँ पर पहले स्थान पर है, दूसरे स्थान पर है फ्रांस और तीसरे स्थान पर है ब्राजील। और भारत की रैंक क्या है? तो 109, एक स्थान हम खिसक गए हैं। दो जो पिछली रैंकिंग जारी की गई थी इस रैंकिंग से पहले, उसमें भारत की पोजीशन क्या थी? 108 थी, और अब भारत की पोजीशन क्या है नवीनतम रैंकिंग में? 109 हो गई है। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। बात कर लेते हैं हम फीफा की। तो फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है? FIFA federation international the football association. स्थापना 1904 में हुई थी। मुख्यालय आपको मिलेगा ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, और इसके अध्यक्ष हैं ज्ञानी इन्फेनिटो, ज्ञानी इन्फेनिटो। ठीक है, हाल ही में किस राज्य के स्वास्थ्य मंत्री ने बाइक एंबुलेंस सर्विस प्रारंभ की है? तो राइट आंसर होगा राजस्थान सरकार ने। देखिए एंबुलेंस सर्विस से आपको बहुत कुछ याद आता होगा, तो मैं आपको कनेक्ट करवाती हूँ और उसके बाद जब भी आप पढ़ेंगे तो कनेक्ट करके पढ़ेंगे। क्लियर है? इसका आंसर तो हो गया बाइक सर्विस किसने शुरू की? राजस्थान सरकार ने। तो केरल सरकार ने क्या शुरू की थी? समुद्री एंबुलेंस सेवा, जो समुद्री क्षेत्र में मछली मारने वाले जो लोग होते हैं या कोई भी जाता है समुद्री एरिया में जहाँ पर तूफान आ जाते हैं या फिर कोई भी चक्रवात आता है और वो समुद्री क्षेत्र में फंस जाते हैं या नाव नौका पलट जाती है, तो वहाँ पर कोई इमरजेंसी सर्विस नहीं होती थी अभी तक। ठीक है, तो ये केरल ने प्रारंभ की है कौन सी? समुद्री इमरजेंसी एंबुलेंस सर्विस। याद रखिएगा, जैसे हम लोगों ने देखा भी था प्रतीक्षा, है ना, जो समुद्री एंबुलेंस थी वो क्या थी? प्रतीक्षा, प्रतिछाया, करुणा, इस तरीके की पाँच एंबुलेंस केरल सरकार द्वारा अलग-अलग तटों पर क्या की गई थी? तैनात की गई थी। क्लियर है। दूसरा है कर्नाटक। कर्नाटक ने क्या शुरू की है? एयर एंबुलेंस सर्विस सेवा प्रारंभ की है। ठीक है, हवाई जहाज से उड़कर भी अब क्या होगा, उड़कर भी क्या किया जा सकेगा, मरीजों को सही समय पर चिकित्सकीय सहायता दी जाएगी। क्या थी? आ, कर्नाटक सरकार ने एयर एंबुलेंस सर्विस सेवा। और अब राजस्थान सरकार ने क्या शुरू कर दी है? बाइक एंबुलेंस सेवा। क्यों कर दी भाई? देखो कभी-कभी क्या होता है, छोटे-छोटे एरिया होते हैं कंजेस्टेड, जहां पर एंबुलेंस नहीं पहुंच पाती है, तो वहां पर बाइक के माध्यम से मरीज को इस तरीके से यहाँ पर लेटा कर लाया जा सकेगा। ओके, चलिए बढ़ते हैं राजस्थान की तरफ। तो ये रही मैप में लोकेशन राजस्थान की। इसकी सीमा लगती है अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से, पड़ोसी राज्य है गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा और पंजाब। ठीक है, याद रखिएगा किस किस से सीमा लग रही है। कैपिटल क्या है? जयपुर है। मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत, कलराज मिश्र यहाँ के राज्यपाल हैं। जैव ईंधन नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? राजस्थानी है। इंदिरा रसोई योजना आठ रुपए में भरपेट भोजन प्रदान किया जाता है। ये राजस्थान में प्रारंभ की गई। राज कौशल पोर्टल प्रवासी मजदूरों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए प्रारंभ किया गया है। आइकॉनिक सिटी यूनेस्को में भी शामिल हुई कौन सी? जयपुर को शामिल किया गया। और हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा पत्रिका गेट का उद्घाटन भी यहाँ पर किया गया था। ओके, ठीक है, गोला गुलाब कोठारी जो इसके संपादक समूह के अध्यक्ष है पत्रिका के, उनकी अक्षर यात्रा जो बुक थी और संवाद उपनिषद, उनको भी प्रधानमंत्री मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। तो ये सारे पॉइंट आप यहाँ से याद रखेंगे। राजस्थान के नेशनल पार्क कौन कौन से हैं? तो Ranthambore national park, Sariska national park, इनको आप याद रखेंगे, और Mukundra hills national park. Okay, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में पूर्वोदय नामक पहल का प्रारंभ निम्न में से किस मंत्रालय के द्वारा किया गया? देखिए, पूर्वोदय जो पहल है, इससे पहले जो मिनिस्ट्री ऑफ पेट्रोलियम है वो भी लेकर आ चुका है, लेकिन आपको इसलिए मैंने मंत्रालय पूछा ताकि आप हाल ही की बात पूछी जा रही है तो ये याद रखें। ओके, तो ये प्रारंभ किया गया इस्पात मंत्रालय के द्वारा, स्टील मिनिस्ट्री के द्वारा। क्या है इस योजना में? जो पूर्वोत्तर क्षेत्र में इंटीग्रेटेड स्टील ग्रुप है उनके डेवलपमेंट के लिए इस योजना को प्रारंभ किया गया है। किसको? पूर्वोदय योजना को। ओके, तो ये आप याद रखेंगे। स्टील मिनिस्टर कौन है हमारे? धर्मेंद्र प्रधान है। कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। इस्पात मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान हैं। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में निम्न में से किस राज्य के मुख्यमंत्री के द्वारा स्वच्छता कैफे का उद्घाटन किया गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर आपका किसके द्वारा शुरू किया गया है? हिमाचल प्रदेश के सरकार के द्वारा ये स्वच्छता कैफे प्रारंभ किया गया। स्वच्छता कैफे नाम सुनते से ही आपके दिमाग में गार्बेज कैफे आ रहा होगा, है ना। तो गार्बेज कैफे मतलब वही हो गया कचरा, ठीक है। ये कहाँ पर स्थापित किया गया था गार्बेज कैफे? तो ये स्थापित किया गया था अंबिकापुर, कहाँ? छत्तीसगढ़ में। ये योजना जब आई थी तभी मैंने आपको बताया था कि इसमें क्या होता है कि जो आप कचरा इकट्ठा करते हैं उस कचरे को ले जाकर यहाँ कैफे पर आप बेचेंगे और उस कचरे के बदले में आपको क्या दिया जाएगा? भरपेट भोजन दिया जाएगा। ओके, और इसी तरीके से गार्बेज क्लिनिक स्थापित किया गया था कहाँ पर? तो ये स्थापित किया गया था भोपाल में, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में गार्बेज क्लिनिक स्थापित किया गया था। यहाँ पर भी क्या था, जो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है, मोबाइल चार्जर होते हैं, हेडफोन्स होते हैं या टीवी होती है, कंप्यूटर होता है, जो भी कोई इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट है उसे यहाँ पर क्या किया जाएगा, यहाँ पर उसको देकर आप कुछ पैसे कमा सकते हैं। ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। ये कहाँ पर स्थापित किया गया है स्वच्छता कैफे? यहाँ पर भी क्या होगा, कचरा लेकर आइए और उसके बदले में आपको भोजन प्रदान किया जाएगा। कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश में। इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
बात कर लेते हैं हम हिमाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? शिमला है। ओके, शीतकालीन राजधानी शिमला, ग्रीष्मकालीन राजधानी धर्मशाला है। मुख्यमंत्री कौन है? जयराम ठाकुर है। और राज्यपाल कौन है? बंडारू दत्तात्रेय हैं। सौ प्रतिशत एलपीजी कनेक्शन देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? तो हिमाचल प्रदेश ही है। और जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 अभी लॉन्च की गई थी केंद्र सरकार के द्वारा, उसे लागू करने वाला सबसे पहला राज्य लागू कर दिया है, कौन बना है? हिमाचल प्रदेश ही बना है। इससे रिलेटेड देखिए, अगस्त में कर्नाटक सरकार ने कहा था कि वो इसे लॉन्च करेंगे, लेकिन कर्नाटक सरकार सबसे पहले इसे लागू नहीं कर पाई। फिर मध्य प्रदेश सरकार द्वारा भी इस तरीके की घोषणा की गई थी, लेकिन ये दोनों ही सरकारें पिछड़ गईं और किसने लागू कर दिया? हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा इसे लागू कर दिया गया है। तो ये भी आप याद रखेंगे। बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। निम्न में से किस राज्य में हाल ही में अन्न उत्सव का प्रारंभ किया गया है? तो राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश में। कहाँ प्रारंभ हुआ है? मध्य प्रदेश में। वो परिवार जिनके पास बीपीएल कार्ड नहीं है, उन लोगों को इस योजना के तहत क्या दिया जाएगा? खाद्यान्न उपलब्ध कराया जाएगा। ठीक है, तो याद रखिए कहाँ प्रारंभ हुआ है अन्न उत्सव, मध्य प्रदेश में प्रारंभ किया गया है। तो बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश की। ये रहा देश के बीचों बीच मध्य प्रदेश, और इसीलिए कहा जाता है इसे हृदय प्रदेश, क्योंकि ये भारत के हृदय में स्थित है। ओके, पड़ोसी राज्य राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश, पाँच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। कैपिटल इसकी राजधानी क्या है? भोपाल है। शिवराज सिंह चौहान चौथी बार यहाँ के मुख्यमंत्री बने। आनंदीबेन पटेल को अतिरिक्त प्रभार दिया गया है मध्य प्रदेश के राज्यपाल का। तो अब आपको अतिरिक्त प्रभार से याद आ रहा होगा कि ये कहाँ के राज्यपाल हैं, उत्तर प्रदेश के, और इन्हें दिया गया मध्य प्रदेश का अतिरिक्त प्रभार। उसी तरह से महाराष्ट्र के राज्यपाल है कौन? भगत सिंह कोश्यारी, और उन्हें अतिरिक्त प्रभाव कहाँ के राज्यपाल का दिया गया है? गोवा के राज्यपाल का। ठीक है, और जो गोवा के राज्यपाल थे सत्यपाल मलिक, वो कहाँ पहुँच गए? मेघालय, और वो क्या बन गए? मेघालय के राज्यपाल बन गए हैं। ओके, चलिए, तो ये याद हो गया होगा आपको। गार्बेज क्लिनिक कहाँ पर है देश का पहला? तो ये भोपाल में बना है। गार्बेज कैफे देश का पहला, ये यहाँ पर मैंने साथ ही साथ आपको याद हो जाए इसलिए इंक्लूड कर दिया है। तो छत्तीसगढ़ में बना है, छत्तीसगढ़ के कहाँ पर? अंबिकापुर में, छत्तीसगढ़ के अंबिकापुर में। ओके, और दूसरा कहाँ बना है? हिमाचल प्रदेश में। जो सीजे हैं, chief justice of Madhya Pradesh high court कौन बने? अजय कुमार मित्तल हैं ये। और लोकसभा सीटें उनतीस, राज्यसभा ग्यारह और विधानसभा की दो सौ तीस सीटें यहाँ पर हैं। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला हमारा है point to point section. Gujarat सरकार द्वारा मुख्यमंत्री महिला उत्कर्ष योजना प्रारंभ किया गया है, जिसके तहत महिलाओं के समूह को ब्याज मुक्त ऋण प्रदान किया जाएगा। Gir forest national park, black buck national park, Vansda national park, Gulf Kutch marine national park, ये सभी नेशनल पार्क कहाँ मिलेंगे? गुजरात राज्य में मिलेंगे। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है, गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम से। विश्व जल निगरानी दिवस 18 सितंबर को मनाया गया और उसकी थीम क्या थी? Solve water, solve water. Azadi freedom fascism fiction नामक पुस्तक की लेखक कौन है? अरुंधति रॉय हैं, ठीक है। और पहले ऑल इंडिया हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में बड़े राज्यों में कौन रहा टॉप पर? पंजाब, उसके बाद गुजरात, फिर तेलंगाना। छोटे राज्यों में रहा मिजोरम, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। ओके, और केंद्र शासित प्रदेश में कौन कौन रहा था? तो अंडमान और निकोबार, उसके बाद रहा पांडिचेरी और उसके बाद रहा लक्षद्वीप, ठीक है। तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं, पंजाब का राजकीय पशु क्या है? काला हिरण है। क्या है? काला हिरण। राजकीय पक्षी क्या है? बाज है। राजकीय वृक्ष क्या है? शीशम है। मुख्य न्यायाधीश कौन है पंजाब के वर्तमान में? रविशंकर झा हैं, ठीक है। ऑल इंडिया, ये all India council for technical education संस्थान द्वारा विश्वकर्मा पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया? कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे को सम्मानित किया गया। All India Indian all India council for technical education की स्थापना 1945 में हुई थी। हेडक्वार्टर आपको मिलेगा नई दिल्ली में। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं अनिल सहस्त्रबुद्धे, ठीक है, सहस्त्रबुद्धे। बिहार में कोसी रेल महासेतु पुल का उद्घाटन किसने किया? पीएम नरेंद्र मोदी ने किया। बिहार दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है और बिहार के मुख्य न्यायाधीश कौन बने? संजय करोल बने। कौन बने? संजय करोल। देश के नए संसद भवन का निर्माण कौन कर रहा है? टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड द्वारा किया जाएगा। मेक्सिको दुनिया का पहला देश बना है जिसने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के लिए सॉवरेन बॉन्ड जारी किए हैं और इसे 890 मिलियन क्या मिला है? यूरो सॉरी डॉलर प्राप्त हुए हैं, तो ये भी आप याद रखेंगे। मोबीक्विक के नए को फाउंडर और सीईओ कौन बने? चंदन जोशी बने हैं। डेटोन साहित्यिक शांति पुरस्कार 2020 से मार्गरेट एटवुड को सम्मानित किया गया और ये कहाँ की लेखिका है? कनाडा की लेखिका हैं। पोषण अभियान के तहत उत्तर प्रदेश सरकार ने कुपोषित बच्चों के परिवारों को क्या दिया जाएगा? गाय प्रदान की जाएगी। राजस्थान रॉयल्स के ब्रांड एम्बेसडर शेन वॉर्न बने हैं। ऑसी इंडेक्स जो अभ्यास है भारत और ऑस्ट्रेलिया के मध्य होता है। बॉस स्ट्रेट, बॉस जलसंधि किन किन के मध्य? ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया के मध्य। नो स्पिन ऑटोबायोग्राफी किस की है? तो ये ऑटोबायोग्राफी है नो स्पिन आपके शेन वॉर्न की। किसकी autobiography? No spin Shane Warne की ऑटोबायोग्राफी है, ठीक है। Sachin Tendulkar Paytm first game के ब्रांड एम्बेसडर बने। सौरभ गांगुली टोक्यो ओलंपिक 2020 के गुडविल एम्बेसडर बने हैं। हरियाणा स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी के पहले चांसलर कपिल देव बने थे लास्ट ईयर 2019 में, अभी भी वही हैं। समुद्री एंबुलेंस सर्विस केरल सरकार ने प्रारंभ की थी। प्रतीक्षा, प्रतिछाया, करुणा कर्नाटक सरकार ने एयर एंबुलेंस सर्विस प्रारंभ की थी बेंगलुरु से। सी प्लेन सेवा गुजरात सरकार ने प्रारंभ की थी साबरमती रिवर फ्रंट से स्टेचू ऑफ यूनिटी तक। ओके, आज का आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है, हाल ही में नए संसद भवन का निर्माण निम्न से किस कंपनी के द्वारा किया जा रहा है? कल का मैंने क्वेश्चन पूछा था आपसे, स्मार्ट सिटी इंडेक्स 2020 में टॉप पर कौन सी सिटी रही? तो राइट आंसर था सिंगापुर और उसका आंसर दिया गया था मुकेश गुर्जर के द्वारा। वेरी गुड मुकेश, आप लोग भी आंसर कीजिए, आंसर करने में कोई बुराई नहीं होती है। इससे पता चलता है कि आप डेली पढ़ रहे हैं तो आपको कितना याद हो रहा है, और आपको ऐसा लगता है कि नहीं आपको कमेंट में नहीं बताना है कि आप कितना पढ़ रहे हैं, तो आप लोग हमारे लिए इतना तो कर सकते हैं कि कमेंट करें। Okay friends, thanks for watching, have a great day and take care.